पारशिवनी स्थित उप अधीक्षक भूमि अभिलेख कार्यालय में अभिभावकों को नकली मूल सनद की बिक्री कर अभिभावकों से पैसे वसूल कर गबन करने, धांधली करने का मामला हाल ही में उजागर हुआ है, जिसमें उप अधीक्षक भूमि अभिलेख कार्यालय के कर्मचारी को पारशिवनी पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया, जहां न्यायालय ने तीन दिन का पीसीआर दिया है। इस घोटाले में शामिल अन्य कर्मचारियों की जांच होने का अंदेशा लगाया जा रहा है। मामला पिछले दो तीन साल पहले का है। जमीन जायदाद के मूल दस्तावेज में किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया जाता, फिर भी यहाँ का तत्कालीन कार्यकर्ता कर्मचारी गुलाब निवोन ने अभिभावकों के मूल जायदाद की मूल सनद की नकली मूल सनद बनाकर अभिभावकों से पैसे लेकर धोखाधड़ी कर रहा था, जिसमें और भी कर्मचारी शामिल होने का अंदेशा लगाया जा रहा है। वहीं सरकारी रसीद पर दो अलग अलग नाम दर्ज कर पैसे कमाने का काम किया जा रहा था। चेतन गवाहने, अनुराग कोचर, कवड़ू धुरई और अन्य अभिभावकों से पैसे लेकर उन्हें मूल सनद की नकली सनद वह भी गलत बेची गई। इस बारे में अभिभावकों ने विभाग के आला अधिकारियों से इस बारे में लिखित पुख्ता सबूतों के साथ शिकायत करने के बावजूद विभाग के आला अधिकारियों ने शिकायत पर ध्यान नहीं दिया, न ही दोषी कर्मचारियों पर कार्रवाई की। इस बारे में शिकायतकर्ताओं ने मामले को शिकायत विधान परिषद सदस्य अभिजीत वंजारी से की थी। यह मामला विधान परिषद में उठाया गया, तब कहीं जाकर इस विभाग के आला अधिकारियों ने इस घोटाले में शामिल गुलाब निवान के खिलाफ कार्रवाई करते हुए पुलिस विभाग में शिकायत की थी, जहां पुलिस विभाग ने देर आते दुरुस्त आए की तर्ज पर शनिवार को गोंदिया से आरोपी गुलाब निवान को धारा 420, चार सौ पैंसठ, चार सौ सड़सठ, चार सौ इकहत्तर के तहत गिरफ्तार किया, जहां आरोपी को न्यायालय में पेश किया गया। न्यायालय ने पुलिस को आरोपी के खिलाफ तीन दिन का पीसीआर मंजूर किया। शिकायतकर्ता ने मंगलवार को प्रेस वार्ता आयोजित कर संबंधित विभाग और पारशिवनी पुलिस विभाग पर आरोप लगाते हुए कहा कि जब इस मामले में तीन कर्मचारी शामिल होने के बावजूद एक ही कर्मचारी के खिलाफ कार्रवाई करने से दो और कर्मचारियों पर कार्रवाई नहीं करने से मामले में शामिल कर्मचारियों को बचाने का काम पुलिस विभाग और भूमि अभिलेख विभाग के आला अधिकारी कर रहे हैं, जबकि अभिलेख के तीनों कर्मचारियों के खिलाफ सरकारी काम में धांधली के पुख्ता सबूत पुलिस विभाग और भूमि अभिलेख कार्यालय में पेश किए गए हैं। शिकायतकर्ताओं ने प्रेस वार्ता, अगर दोषियों पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो न्यायालय से गुहार लगाई जाएगी। अगर दोषियों पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो न्यायालय से गुहार लगाई जाएगी। इस तरह की मांग शिकायतकर्ताओं ने प्रेस वार्ता में की। शिकायतकर्ता चेतन गवाहने, अनुराग कोचर, कबड़ू धुरई के साथ अन्य शिकायतकर्ता मौजूद थे। पारशिवनी से BCN news के लिए संवाददाता रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।